हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel TECHNICAL SWYPE में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप घर पर बैठे अपने मोबाइल से मात्र पाँच मिनट में Bank Of Baroda का zero balance saving account open कैसे कर सकते हैं, और इसके साथ ही मैं वीडियो कॉल के द्वारा कंप्लीट KYC करके भी यहां पर दिखाने वाला हूं। तो प्लीज आप बने रहिए वीडियो के एंड तक, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आने वाली हर अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलते हैं वीडियो की ओर। यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं Bank Of Baroda के द्वारा कुछ सुविधाएं दी जा रही है, वो सुविधाएं आपको बता देता हूं कि क्या-क्या सुविधाएं मिलती है। यहाँ पर देखिए आपको डेबिट कार्ड मिल जाएगा, सेकंड आपको इंटरनेट बैंकिंग की सुविधा मिल जाएगी, थर्ड यहाँ पर आपको मोबाइल बैंकिंग है उसकी सुविधा भी मिल जाएगी, फोर्थ आपको एसएमएस अलर्ट भी दिया जाएगा। इसके बाद अगर आप यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो यूपीआई की सुविधा भी दी जाएगी, आपको चेकबुक भी ऑनलाइन आपके घर पर पहुंचा दी जाएगी, और लास्ट आपको अगर आप व्हाट्सएप बैंकिंग की सुविधा लेना चाहते हैं तो वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये कुछ सुविधाएं हैं जो Bank Of Baroda के द्वारा दी जाएगी। इसमें देखिए आपको सबसे पहले क्या करना है, गूगल ओपन कर लेना है। ठीक है दोस्तों, गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है Bank Of Baroda. ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए आपके सामने जो Bank Of Baroda का ऑफिशियल साइट है वो आ जाएगा ऊपर ही ऊपर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहां से आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। ठीक है दोस्तों, नीचे आने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डिजिटल अकाउंट्स का, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए Bank Of Baroda के द्वारा बताया गया है कि अगर आप घर पर बैठे Online Account Open करना चाहते हैं तो आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती है वो यहाँ पर आपको बताया गया है। इसके बाद नीचे आना है, नीचे येस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर फोर स्टेप आ चुके हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमको जो चार स्टेप दे रखी है वो पूरी कंप्लीट करनी है। तो यहाँ से सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ईमेल एड्रेस पर। आपका जो भी ईमेल आईडी है वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। ठीक है दोस्तों, फिल करने के बाद देखिए यहाँ पर बताया गया है कि Bank Of Baroda के द्वारा आपने जो भी जीमेल आईडी फिल की है उस जीमेल आईडी में एक लिंक आएगा, उस लिंक पर आपको क्लिक करके अपनी जो आईडी है जीमेल आईडी है उसको वेरीफाई करना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से तो क्लोज कर देते हैं और डायरेक्ट जीमेल अकाउंट ओपन करते हैं। तो यहाँ से मैं जीमेल ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने अब एक जीमेल आने वाली है। अब यहाँ पर देख सकते हैं Bank Of Baroda के द्वारा एक मेल आई हुई है। ठीक है दोस्तों, जिसको मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पर ये लिंक आ गई है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहां से आपको क्रोम के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहां पर अब आप देख सकते हैं ईमेल वेरिफिकेशन। ठीक है दोस्तों, यहां से आपकी जो ईमेल आईडी है वो वेरीफाई हो चुकी है। अब यहां से वापस आपको उसी पेज पर चले जाना है। ठीक है दोस्तों, तो यहां से मैं वापस आ जाता हूं। यहां पर अब देख सकते हैं आप फर्स्ट जो हमारा ऑप्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब जो नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है mobile number linked to Aadhaar, आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो यहां पर आपको लगा देना है।
मोबाइल नंबर लगाने के बाद देखिए आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएंगे, वो ओटीपी यहाँ पर आपको जनरेट कर देना है। ठीक है दोस्तों, आप देख भी सकते हो ऊपर आ भी चुके हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों अब आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको पांच बॉक्स दिखाई देंगे, इस पर वन बाय वन आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको फिर से स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक चेकबॉक्स दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और इसके जस्ट नीचे आपको तीन चेकबॉक्स और दिखाई दे रहे हैं। इस पर आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर दे रखा है फैक्ट्स डिक्लेरेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है और नीचे से एक्सेप्ट कर देना है। ठीक है दोस्तों, तो इस पर अपने आप ही टिक आ गया। जो सेकंड है जनरल टर्म्स एंड कंडीशन, इस पर आपको क्लिक करना है और नीचे से एक्सेप्ट पर क्लिक कर देना है। और जो लास्ट है सी के वाई सी टर्म्स, इस पर आपको क्लिक करना है और लास्ट एक्सेप्ट पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा नीचे नीचे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, जो हमारी फर्स्ट स्टेप थी बेसिक डिटेल्स की वो कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर देखिए सेकंड स्टेप पर आ चुके हैं पेन एंड आधार। तो अब यहाँ से देखिए आपको क्या करना है, ऊपर ही ऊपर तो आपको पैन कार्ड के नंबर डाल देने हैं। ठीक है दोस्तों, और जो सेकंड ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर आपको आधार कार्ड के नंबर डाल देना है और लास्ट लैंग्वेज सिलेक्शन, यहाँ से आपको लैंग्वेज वो सिलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ से मैं पहले लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से मैं इंग्लिश ही कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर मैं पैन कार्ड और आधार कार्ड के नंबर डाल देता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और यहाँ पर आपको दो चेकबॉक्स दिखाई दे रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है दोनों पर। दोनों पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएंगे, वो ओटीपी यहाँ पर आपको लगा देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आ भी चुके हैं, आप देख सकते हैं। ये ओटीपी लगाने के बाद आपको देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा नीचे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए हमारी जो फर्स्ट और सेकंड स्टेप है वो कंप्लीट हो चुकी है और हम थर्ड स्टेप पर आ चुके हैं, एड्रेस एंड ब्रांच सिलेक्शन। यहाँ पर देखिए स्क्रॉल करते हुए आपको नीचे जाना है। अगर एड्रेस यहाँ पर हम देखें तो आपने जो आधार कार्ड या पैन कार्ड लगाया था उसकी जो पूरी डिटेल है वो यहाँ पर आपके सामने अपने आप ही आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से हम स्क्रॉल करते हुए नीचे चलते हैं। नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिलेक्ट ब्रांच। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से आपको ब्रांच है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं इस एरो पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए आप जो भी ब्रांच सेलेक्ट करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं सीकर कर लेता हूं। ठीक है दोस्तों, अब यहां पर आपको और नीचे चलना है, सिलेक्ट ब्रांच एड्रेस, ये आपको डालना है। आप कौन सी जो ब्रांच में ओपन करना चाहते हैं अपना जीरो बैलेंस अकाउंट, वो यहां से आपको सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, यहां से ब्रांच सिलेक्ट करने के बाद देखिए आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और नीचे यहां पर आपको अब एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा प्रोसीड का, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए 75% हमारी जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट हो चुकी है और अब लास्ट यहाँ पर स्टेप आ चुकी है personal details, nomination and additional services की। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से क्या करना है, फर्स्ट हम पर्सनल डिटेल के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट आ रहा है ऊपर फादर्स नेम, तो यहाँ पर टाइटल में आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से मिस्टर सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर आपके फादर्स का first name and last name डाल देना है। ठीक है दोस्तों, फिर आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है, यहाँ पर आपके मदर्स नेम आ रहा है तो टाइटल पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको मिसेज पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद देखिए आपके मदर्स का first name and last name यहाँ पर डाल देना है। ठीक है दोस्तों, फिर आपको और नीचे आना है, नीचे यहाँ पर देखिए आप रिलीजन्स है तो यहाँ से आपको क्लिक करना है, यहाँ से आप हिंदू, जैन, मुस्लिम या कुछ अदर है तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं हिंदू कर लेता हूँ।
अब यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ डिपेंड्स, यानी आपके परिवार में कुल कितने सदस्य हैं वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, इसके जस्ट नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिसेबिलिटी, तो यहाँ से आपको इस पर सेलेक्ट करना है। अगर आप है तो हाँ कर लेना, वरना नो पर क्लिक कर देना। इसके बाद देखिए जस्ट नीचे आ, आ रखा है प्लेस ऑफ बर्थ, जहां आपका जन्म हुआ उस प्लेस का नाम यहाँ पर आपको फिल कर देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर वैसे कंट्री आ जाएगी, यहाँ से आप सर्च कर लेना है और सर्च करके यहाँ पर आपको डाल देना है। ठीक है दोस्तों, इसके जस्ट नीचे ऑप्शन आ रहा है एजुकेशन का, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप ग्रेजुएट है, नॉन मैट्रिक है, पोस्ट ग्रेजुएट है, वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके जस्ट नीचे एम्प्लॉयमेंट स्टेटस है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से देखिए आप एम्प्लॉय है या हाउस वाइफ है, अदर है, कुछ है, जो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। इसके बाद देखिए एनुअल ग्रोस इनकम, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपकी पर ईयर की इनकम है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ से आप एक लाख रुपये तक लिख देना। ठीक है दोस्तों, इसके जस्ट नीचे आना है आपको और कैटेगरी दे रखी है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप जो भी कैटेगरी से आते हैं वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को और मिलेगा ऑक्यूपेशन का, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप जो भी बिजनेस करते हैं या कुछ जो भी आप काम कर रहे हैं वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से मैं सेल्फ एम्प्लॉयड कर लेता हूँ। इसके बाद देखिए लास्ट ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा मैरिटल स्टेटस, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप मैरिज है, अनमैरिज है, डिवोर्स है, वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद देखिए नीचे आते हैं और नॉमिनीज डिटेल्स आ रखी है। ठीक है दोस्तों, अगर आप अपने Bank Of Baroda में कोई नॉमिनीज लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए यस है, इस पर क्लिक करके रखना है और नीचे यहाँ पर आपको नॉमिनी का जितने भी रिलेशनशिप है, नॉमिनीज के नाम है, एड्रेस है, वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। ठीक है दोस्तों, अगर आप नहीं करना चाहते तो यहाँ से आपको डायरेक्टली नो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा प्रोसीड का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपको एडिशनल सर्विसेज बता रखी है, यानी Bank Of Baroda के द्वारा आप कौन सी कौन सी सर्विस लेना चाहते हैं वो यहाँ से आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। देखिए ऊपर ऊपर आ रहा है डेबिट कार्ड, अगर आप लेना चाहते हैं तो इस बॉक्स पर आपको क्लिक कर देना है। सेकंड आ रहा है इंटरनेट बैंकिंग, ये भी अगर आप लेना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर देना है। नीचे यहाँ पर देखिए मोबाइल बैंकिंग दे रखा है, इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप एस एम एस अलर्ट लेना चाहते हैं तो इस पर भी आपको क्लिक कर देना है। नीचे यहाँ पर देखिए अगर आप यूपीआई के जरिए कोई भी बैलेंस या पेमेंट ट्रांसफर करना चाहते हैं तो इस पर भी आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर अगर आप अपने बैंक की चेकबुक मंगवाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर देना है। और लास्ट है व्हाट्सएप बैंकिंग, तो अगर ये भी आप लेना चाहते हैं तो इस बॉक्स पर भी आपको क्लिक कर देना है। इन पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। इसके बाद आपको देखिए नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नेक्स्ट का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए फिर से हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस है वो ओपन हो जाता है और यहाँ पर हमारा प्रीव्यू देख रखा है, यानी हमने जितना भी फॉर्म भरा है वो पूरा यहाँ पर आ चुका है। यहाँ से आप बे-, बेसिक डिटेल से लेकर स्क्रॉल करते हुए नीचे जाकर देख सकते हैं, सब कुछ यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो हम नीचे चलते हैं। यहाँ से देखिए अगर आप एडिट भी करना चाहते हैं, अगर आपने पर्सनल डिटेल फिल कर रखा है, अगर आपने रॉन्ग कर दिया तो यहाँ से देखिए आप एडिट भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर स्क्रॉल करते हुए नीचे चलते हैं और नीचे यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सबमिट एप्लीकेशन का। ठीक है दोस्तों, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है।
ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो रहा होगा और यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कॉन्ग्रेचुलेसन और जो आपके यूआर नंबर है वो भी यहाँ पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंप्लीट योर video KYC. अगर यहाँ से आप अपना वीडियो KYC कंप्लीट करते ही आपका जो Bank Of Baroda में जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है वो ओपन हो जाएगा। तो मैं इस ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए आ रहा है please select your language for communication for video KYC. Video KYC आप कौन सी भाषा में करना चाहते हैं, इंग्लिश में या हिंदी में, तो यहाँ से मैं हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, और फिर नीचे से आगे बढ़े पर क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिए आ रखा है ओटीपी प्राप्त करें। आपको क्या करना है, आपके जो मोबाइल नंबर आपने लगाए उस पर एक ओटीपी आएंगे, वो ओटीपी यहाँ पर आपको डाल देना है। तो ओटीपी प्राप्त करें पर आपको एक बार पहले क्लिक करना है। ओटीपी डालने के बाद देखिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा ओटीपी जमा करें, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए आपकी जो वीडियो KYC वो यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ से आपको क्या करना है, नीचे एक आरंभ का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है।